जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। अगर आप बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 1526 पदों के लिए फॉर्म को अप्लाई किया है तो इसी बीच आप सबके लिए एक अपडेट निकल के आ रही है। इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है। आप सभी जानते हैं कि इसमें आप सभी का पहले फिजिकल होगा, फिर आप सभी के एग्जाम होंगे, फिर आप सभी का टाइपिंग टेस्ट होगा, फिर आप सभी का यहाँ पे डीवी और मेडिकल होगा। लेकिन इसी बीच यहाँ पर एक अपडेट निकल के आ रही थी। मैं आप सभी को टोटल यहाँ पे तीन अपडेट देने वाला हूँ इस वीडियो में। ये वीडियो आप सबके लिए वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाला है। पहला अपडेट तो ये है कि आपके बदलाव को लेकर सिलेक्शन प्रोसेस में, और दूसरा बदलाव क्या है कि आपका सेफ स्कोर क्या रह सकता है, कितना नंबर आप इस भर्ती में लेकर आएंगे सौ में से, जिससे कि आपका सिलेक्शन हो जाए। क्या सौ में से सत्तर लाना है, क्या सौ में से पैंसठ लाना है, क्या सौ में से साठ लाना है, कितना नंबर आपको लेकर आना है कि आप सभी का फाइनल में सिलेक्शन हो जाए। अब दूसरी बड़ी बात क्या है, तीसरा पॉइंट जो है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, फिजिकल कब से शुरू हो रहे हैं, ये आप सबके लिए टेंटेटिव डेट मैं आप बताने वाला हूँ, जिसे आप यहाँ पे सच भी मान सकते हैं जब तक इसकी ऑफिशियली डेट नहीं आ जाती। वो जानकारी मैं आपको देने वाला हूं जो आपको यहाँ पे बहुत दिनों से चाहिए है। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सारी जानकारी मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ। यहाँ पर आप कट ऑफ दे सकते हैं, सारी कट ऑफ मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें, अगर आप बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल या फिर अदर किसी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे कि रेलवे की तैयारी कर रहे हैं या फिर बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए टेस्ट बुक पर टेस्ट लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और टेस्ट बुक पर एक बिगेस्ट ऑफर चल रहा है, END OF SEASON नाम से सेल चलाया जा रहा है, जिसकी लास्ट डेट तीस सितंबर ही रहने वाली है, मतलब आज ही इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। अगर आप इसको पूरे साल भर के लिए अगर आप सभी Test Pass Pro यहाँ से परचेस करते हैं तो सिर्फ आप सभी को तीन सौ इक्यावन रुपये में मिलने वाला है, सिर्फ तीन सौ इक्यावन रुपये में, मतलब थ्री फाइव वन रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। और यही ऑफर अगर आप कल परचेस करते हैं, मतलब एक दिन गैप करके आज इसको अगर आप स्किप करते हैं, तो यही ऑफर मिलेगा आप सभी को यहाँ पे छः सौ निन्यानवे रुपये में। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया एप्लीकेशन का जाके इंस्टॉल करिए और हमारा coupon code M A N use करिए, उसको परचेस करिए, आपको बारह परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगी जैसे आप सभी हमारा कूपन कोड यूज़ करते हैं तो। ठीक है, आप सभी को बता दूं टेस्ट बुक पर आप सभी को यहाँ पे आठ सौ प्लस अलग अलग गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम देखने को मिल जाएगा, अस्सी हज़ार प्लस आप सभी को मॉक टेस्ट देखने को मिलने वाला है। और टेस्ट लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है किसी भी एग्जाम को अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो। सत्रह हज़ार आप सभी को यहाँ पे मॉक टेस्ट, सॉरी दोस्तों, सत्रह हज़ार प्लस आप सभी को यहाँ पे पी वाई क्यू देखने को मिलने वाला है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप सभी को सत्तर हज़ार देखने को मिलने वाला है, जो कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। और बारह प्लस लैंग्वेज में आप सभी को यहाँ पे टेस्ट बुक अवेलेबल है, आप सभी किसी भी लैंग्वेज को यहाँ पे सेलेक्ट करके टेस्ट बुक पर एग्जाम दे सकते हैं। तो इससे ज़्यादा और क्या ही चाहिए। अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं आज की डेट में, क्योंकि तीस सितंबर लास्ट डेट रहने वाली है, अगर आप इसे परचेस करते हैं तो आपको तीन सौ इक्यावन रुपये मिलने वाला है। हमारा कूपन कोड एम ए यानी जरूर यूज़ करिएगा, आपको बारह परसेंट की डिस्काउंट यहाँ से मिल जाएगी। तो फटाफट जाकर आप सभी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, एप्लीकेशन इंस्टॉल करिए और हमारा कूपन कोड एम ए यूज़ करिए और फटाफट बारह परसेंट डिस्काउंट लेकर इसको आज ही परचेस कर लीजिए।
सबसे पहले हम यहाँ शुरुआत करते हैं कि आखिर आप सभी की पहली बार यहाँ पे कट ऑफ क्या रही थी, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आप सभी जानते होंगे जब भी यहाँ पे बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल या फिर कोई भी पैरामिलिट्री में जब बीएसएफ हेड मतलब हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल भर्ती जब आती है और साथ में एएसआई स्टेनो की, तो उसमें होता क्या है, पहले आप सभी का फिजिकल होता है, फिर आप सभी का एग्जाम होता है, एग्जाम के बाद आप सभी का कट ऑफ आता है और उस कट ऑफ के बेसिस पर बच्चों को टाइपिंग के लिए बुलाया जाता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर अगर बात की जाए तो एएसआई में एएसआई में क्या होता है कि वैकेंसी के 20 गुना बच्चों को बुलाते हैं टाइपिंग के लिए, मतलब शॉर्ट हैंड के लिए, ठीक है। और वहीं हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में 12 गुना बच्चों को बुलाया जाता है टाइपिंग के लिए। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो आप सभी की टाइपिंग कट ऑफ पिछली बार क्या रही थी वो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं यहाँ पर कि एएसआई स्टेनोग्राफर में क्या कट ऑफ रही देख सकते हैं आपके सामने है यहाँ पर, ठीक है। और वहीं अगर हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की हम बात करें तो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में पिछली बार दो हज़ार बाईस तेईस में कट ऑफ क्या था, देखिए टाइपिंग के लिए कितना नंबर पाने वाले अभ्यर्थी बच्चों को बुलाया गया था। देखिए हेड कांस्टेबल मिनिस्टर यहाँ पे लिखा है, कट ऑफ मार्क्स यहाँ पे बताया गया है, साथ में कैंडिडेट का बताया गया कितने कैंडिडेट क्वालिफाई किए गए थे। आप सबकी जो कट ऑफ बनेगी वो पूरे ऑल ओवर इंडिया के बेसिस पे बनने वाली है। यहाँ पे स्टेट वाइज कट ऑफ नहीं बनती, ऑल इंडिया बेस पे कट ऑफ बनेगी, कैटेगरी वाइज बनने वाली है, ठीक है। पिछली बार टाइपिंग के लिए क्या कट ऑफ गया था आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें कट ऑफ को लेकर, देखिए आप सभी यहाँ पर जर्नल की बात करें, यहाँ पर जर्नल का यहाँ पे छियासी कट ऑफ गया था। सौ में से छियासी नंबर पाने वाले अभ्यर्थी को टाइपिंग के लिए मौका दिया गया था, ठीक है, टाइपिंग के लिए बुलाया गया था। वहीं ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों को इक्यासी नंबर लाना था, यहाँ पे बता दिया गया, ठीक है। ओबीसी वाले बच्चों को यहाँ पे सौ में से चौरासी कट ऑफ गया था, वहीं अस्सी का अस्सी कट ऑफ गया था, एस टी का यहाँ पे पचहत्तर गया था, एक सर्विसमैन का यहाँ पे छत्तीस गया था। और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं टोटल यहाँ पे चार हज़ार दो सौ तिरपन बच्चों को बुलाया गया था टाइपिंग के लिए, ठीक है। ये होगी टाइपिंग की कट ऑफ। अब आपके अंदर कहीं ना कहीं ये सवाल चल रहा होगा कि इसकी फाइनल कट ऑफ क्या गई थी, टाइपिंग के बाद इसकी फाइनल कट ऑफ क्या रही थी, वो मैं चलिए आप सबको यहाँ पे बता देता हूँ। आप सभी यहाँ पर देखिएगा इसकी फाइनल कट ऑफ क्या थी। ये देखिए मेरे पास फाइनल कट ऑफ भी आ चुका है हेड कांस्टेबल मिनिस्टर, मैं बीएसएफ का दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए head constable ministerial final cut off क्या रही थी, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, कैटेगरी यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जनरल की बात करता हूँ, जनरल की यहाँ पे अगर बात करूँ टोटल यहाँ पे एक सौ पचासी वैकेंसी थी, ठीक है। टोटल एक सौ पचासी बच्चे यहाँ पे फेल भी हुए थे, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे बताया गया सारी चीज़ें, मतलब टोटल एक सौ पचासी वैकेंसी थी। कितनी थी? एक सौ पचासी वैकेंसी थी और कट ऑफ कितना गया है बानवे पॉइंट फोर जीरो जीरो, मतलब इतना कट ऑफ गया था फाइनल में। और टाइपिंग लिए कितना गया था? 86 गया था, मतलब 100 में से इतना नंबर पाने वाले अभ्यर्थी का फाइनल में सिलेक्शन हुआ था हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में, ठीक है। जो कि आप सभी जानते हैं पहले जब BSF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल या सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल जब भर्ती आती थी उसमें दौड़ नहीं होता था, सिर्फ हाइट चेस्ट वेट और आपका पेपर होता था, फिर आप सभी का टाइपिंग और मेडिकल और इसी डीवी के साथ आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाता था। लेकिन इस बार आपका यहाँ पे दौड़ भी रखा गया है 1600 मीटर साढ़े छः मिनट में। तो कहीं ना कहीं देखा जाए दौड़ की वजह से आपके कट ऑफ यहाँ पे थोड़ा बहुत अंतर देखने को मिल सकता है, लेकिन हम मोटा मोटा बोलते हैं इस बार आपका जो सेफ स्कोर रहने वाला है वो 85, मैं 85 आज भी बोल रहा हूँ, आप सभी का अगर 85 प्लस स्कोर रहेगा तो आप यहाँ पे सिलेक्शन लेकर जा सकते हो इस बार 2024 में, ठीक है। वहीं ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस का पिछली बार क्या कट ऑफ गया था, फाइनल की कट ऑफ मैं बता रहा हूँ। टोटल एक सौ मतलब सॉरी दोस्तों, टोटल यहाँ पे अड़तालीस सीटें थी ईडब्ल्यूएस की और कट ऑफ गया था सतासी, सतासी पॉइंट एट एट जीरो नंबर पाने वाले अभ्यर्थी को यहाँ पे सिलेक्शन मिला था, क्योंकि इस भर्ती में नॉर्मलाइजेशन भी हुआ था और नॉर्मलाइजेशन में बच्चों को नंबर मिला था, ठीक है, इसलिए यहाँ पे पॉइंट लगाया गया है। ओबीसी की बात की जाए टोटल यहाँ पे उनहत्तर सीटें थी और कुल यहाँ पे जो गया है, कुल यहाँ पे नवासी कट ऑफ गया था, ठीक है, नवासी कट ऑफ गया था ओबीसी का। एससी का यहाँ पे बयालीस सीटें थी जो कि चौरासी कट ऑफ गया है, और वहीं देखा जाए एसटी का कुल सोलह सीटें थी और यहाँ पे उन्यासी कट ऑफ देखने को मिला है। लास्ट डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पे बता दिया गया है, आप इसको एक बार यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही बड़ा मैटर करता है कि आपका सेफ स्कोर क्या रहेगा। ये तो मान लो पिछली बार का फाइनल गया था, ठीक है, इस बार का यहाँ पे क्या रह सकता है। देखिए इस बार का अगर मैं बताऊँ आप सभी को तो यहाँ पे एट्टी फाइव प्लस आप सभी का यहाँ पे फाइनल स्कोर रह सकता है। एट्टी फाइव से नीचे सोचने की बिल्कुल गलती मत करिएगा, उसके ऊपर ही सोचने सोचना, ठीक है, 85 प्लस ही आपका यहाँ पे स्कोर रह सकता है। तो बिना देरी करते आप सभी हमारा टेस्ट पास प्रो यहाँ से परचेज कर सकते हैं। मैंने आपको बता दिया कि आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ पे मिलने वाली है। अभी से अगर आप तैयारी करेंगे तो आप सिलेक्शन लेकर जाएंगे, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में इस बार सिलेबस में क्या हुआ है, जीके जीएस को हटा दिया गया है। टोटल यहाँ पे सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ नंबर का रहने वाला है, मैं इस बार की बात कर रहा हूँ, ठीक है, और सौ मिनट के अंदर ही आपको हल करना पड़ेगा। पिछली बार आप सभी को क्या हुआ था कि आपको एक सौ बीस मिनट का समय मिला था, तो कहीं ना कहीं ये टाइम भी आप सबका मैटर करता है कट ऑफ कम देखने को, ठीक है। तो इसलिए पचासी नंबर पाने वाले अभ्यर्थी का इस बार सिलेक्शन 2024 में हो सकता है, जो भर्ती आई है पंद्रह सौ छब्बीस पदों पर, जिसमें BSF, CISF, ITBP, Assam rifle सारी फोर्सेस को इंक्लूड किया गया है। तो बिना देरी करते हुए तैयारी में आप सभी लग जाइए, ठीक है, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो, क्योंकि इस बार भी आप सभी का नेगेटिव मार्किंग एग्जाम में नहीं है। अब सबसे बड़ा मैटर क्या करता है, आखिर फिजिकल कब होंगे इसको। मैंने आपको बता दिया कि आप सभी के फिजिकल जो है वो दिसंबर तक यहाँ पे शुरू हो जाएंगे, इसलिए आपको चिंता नहीं करना है, आपको फिजिकल की तैयारी यहाँ पे करते रहना है। टोटल चालीस फिजिकल सेंटर तो आप सभी के बनाए बनाए जाएंगे और इससे भी सेंटर यहाँ पे बढ़ सकते हैं, कोई यहाँ पे लिखित रूप में नहीं है कि आपके चालीस फिजिकल सेंटर ही रहेंगे। टेंटेटिव होता है सारी चीज़ें, यहाँ पे क्लियर कोई चीज़ यहाँ पे बताई नहीं जाती। अगर उसी टेंटेटिव डेट पर जब सारी चीज़ें हो जाती हैं तो उसी को बोला जाता है कि हाँ ये डेट बिल्कुल सही थी। तो इसलिए आपको भरोसा नहीं करना है, आपको सिर्फ अपने फिजिकल की तैयारी को यहाँ पे करते रहना है, साथ ही अपने एग्जाम की तैयारी भी आपको करना है। और टेक्स्ट बुक पर आप सभी टेस्ट जरूर लगाइएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ एप्लीकेशन का, जाकर आप सभी डाउनलोड करिएगा और हमारा कूपन कोड एम ए एन use करिएगा और यहाँ पे आपको बारह परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगी, जिससे आप सभी यहाँ पर एग्जाम के काफ़ी करीब हो जाएंगे तैयारी करके, ठीक है। तो बिना देरी करते हुए आप सभी जरूर परचेस करिएगा अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो। एट फाइव प्लस आपका स्कोर यहाँ पे होना चाहिए बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में सिलेक्शन पाने के लिए। आप ये बात अपने अंदर बैठा लेना अच्छे से, तैयारी आप चाहे जहाँ से करो कैसे भी करो, लेकिन आपको तैयारी यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से करना है। और टेस्ट अगर आपको लगाना है तो टेस्ट बुक पर ही लगाना, क्योंकि टेस्ट बुक पर आप सभी को बहुत ही सारे क्वेश्चन, मतलब जो भी क्वेश्चन आपको टेस्ट के दौरान टेस्ट बुक पर देखने को मिलेगा वो क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी देखने को मिला है पिछली बार। तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है, आपको टेस्ट बुक पर ही टेस्ट बुक अपना टेस्ट अपना लगाना है, ठीक है, जिससे आप सबका तैयारी जो है मजबूत हो और आप सिलेक्शन लेकर जाओ इस बार। क्योंकि वैकेंसी इस बार भी पंद्रह छब्बीस है, ठीक है, और अलग अलग फोर्सेस की वैकेंसी यहाँ पे आई हुई है। तो यही वैकेंसी बढ़कर कम से कम यहाँ पे ढाई हज़ार वैकेंसी होनी है। लेकिन ये वैकेंसी कब बढ़ेगी, हो सकता है फिजिकल के बाद बढ़े, फिजिकल से पहले भी बढ़ सकता है। क्या होगा कैसे होगा ये तो आगे आने वाले समय में पता चलेगा। फिलहाल Cut Off इतना रहा पिछली बार, आप देख सकते हैं इसको। अब इसी के बेसिस पर आप अपनी तैयारी को अच्छी तरीके से कर सकते हैं। दिसंबर के महीना आप सबके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि नवंबर से फिजिकल शुरू होकर करीब नवंबर लास्ट तक आप सभी के एडमिट कार्ड यहाँ पे जारी हो सकते हैं। और जैसे यहाँ पे एडमिट कार्ड जारी होगा तो आपको MANISH BHAI STUDY YouTube channel के माध्यम से सर्वप्रथम जानकारी दी जाएगी और आपको सारी जानकारी बताई जाएगी, सारी चीज़ें आपको विस्तार से बताई जाएंगी, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो हमारी यहीं तक रही। समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे एक और निकल के आ रही है कि आखिर हम तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन हमारा मॉक टेस्ट में नंबर इंक्रीज नहीं हो रहा है। तो हकीकत यह है कि आप सभी सही से स्टडी नहीं कर रहे हैं। अगर आप सही से सारे सिलेबस, सारे टॉपिक को यहाँ पे कवर कर लेंगे तो आप किसी भी एप्लीकेशन से यहाँ पे टेस्ट लगाएंगे तो आपका स्कोर यहाँ पे हाई जाएगा, ठीक है। और आप उस एप्लीकेशन से टेस्ट लगाइएगा जिससे कि आप सभी का यहाँ पे स्कोर इंक्रीज हो, आप सभी को लगे कि हाँ मैंने टेस्ट लगाया है, एग्जाम में भी लगभग आपको वैसे ही देखने को मिले, ऐसा फीलिंग हो आपके अंदर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मैटर करती है। आपका ट्रेनिंग शेड्यूल भी यहाँ पे जारी किया गया था, जो कि बताया गया था कि सितंबर, अक्टूबर सितंबर दो हज़ार पच्चीस में आप सभी को यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा। आपकी भर्ती को यहाँ पे टोटल तीन स्टेप में क्वाल मतलब कंप्लीट किया जाएगा। तीन स्टेप में पहले आपका फिजिकल होगा, फिर आप सभी का एग्जाम होगा, और थर्ड में आप सभी का टाइपिंग, और साथ ही टाइपिंग साथ में आप सभी का यहाँ पे मेडिकल, और साथ में आप सभी का डीवी भी हो जाएगा। ये सारी चीज़ें आप सभी का यहाँ पे लास्ट में होगा। आप सभी को यहाँ पे तैयारी पर जोर देना है अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो, ठीक है। बाकी जो कुछ होगा मैं आपको समय समय पर अपडेट करता रहूँगा। नवंबर लास्ट तक आप सभी के बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का एडमिट कार्ड जारी हो सकता है, और इस महीने के लास्ट यानी बात करें अक्टूबर में आप सभी के यहाँ पे फॉर्म स्टेटस भी आ सकते हैं। तो बिल्कुल तैयार रहिए, जैसे भी जो कुछ होगा अपडेट आपको करता रहूँगा। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।